आज हम देखेंगे कि SSC CGL का Form भरने के वक्त आपको कुछ गलतियां ऐसी हैं जो नहीं करनी है और हो सकता है कि आपका Form Reject भी हो जाए अगर आप ऐसी गलतियां करते हैं। हर साल ऐसा होता है और बाद में बच्चे पछताते रहते हैं, रोते रहते हैं कि सर अब हम क्या करें, और बाद में कुछ भी इसका सॉल्यूशन नहीं निकलता है। इसीलिए मैंने सोचा कि एक वीडियो अलग से आपके लिए मैं बना दूं। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ छोटी सी हम बात करेंगे। देखिए कि बहुत सारे लोग इस बात से डिमोटिवेट हो रखे हैं कि सिर्फ 7500 के आसपास वैकेंसी आ रही है तो अब हम क्या करें। मैं आपको सिंपल सी बात बोलता हूं कि आज से एक साल पहले की बात करते, पिछली बार वाली बात छोड़ दीजिए, 7000 वैकेंसी भी बड़ी मुश्किल से आया करती थी। पहली बात तो ये उससे ज़्यादा है। दूसरी बात कि हो सकता है ये कहीं ना कहीं 10,000, 12,000 या फिर अगर आपकी किस्मत अच्छी रही तो 15,000 तक भी जा सकती है। और इसमें यकीनन अच्छी वैकेंसी है ये सारी की सारी। आप समझिए इसमें टीए की बहुत अच्छी जॉब्स होंगी, ऑडिटर की बहुत अच्छी होंगी, यानी कि पीएएसए को मैं अभी साइड में हटा रहा हूं। तो कहने का मतलब है कि आपके पास अभी भी अच्छी अपॉर्चुनिटी ही है, ये कोई बेकार अपॉर्चुनिटी नहीं है, इसीलिए डिमोटिवेट मत होइए, क्योंकि पढ़ना तब भी आपको पढ़ना था, पढ़ना अब भी है और सेम ही कंटेंट पढ़ना है। ऐसा तो है नहीं कि आपसे कोई अलग से फारसी में कोई चीज़ पूछ लिए, जब पढ़ना ही है, दूसरा कोई ऑप्शन है नहीं तुम्हारे पास, तो फिर ठीक है ना, इसको देख के डिमोटिवेट होने का कोई सेंस भी नहीं बैठता है। अच्छे से अपनी दिल लगा के पढ़ाई कीजिए। और मैं आपको बताता हूं कि हर छः महीने में ना एजुकेशन इंडस्ट्री के अंदर एक controversy जरूर आती है और फालतू की कंट्रोवर्सीज क्रिएट की जाती हैं, बाद में फिर हाथ पैर जोड़ के इन कंट्रोवर्सीज को वाइंड अप कर दिया जाता है और इससे अच्छा खासा प्रचार कर लिया जाता है। अपना कोई कुछ बेच जाता है, कोई कुछ बेच जाता है। देखिए सिंपल सी बात है, किसी को बेचना है तो सिंपल सिंपल बोल के बेच दो भाई, ये सब चीज़ें करने की कोई ज़रूरत होती नहीं है वैसे तो। तो इसीलिए जो कंट्रोवर्सीज के चक्कर में आप स्टूडेंट्स जो है ना, आप मत पढ़िए, आप लोग बढ़ावा देते हैं इन चीज़ों को, तभी ये जो चीज़ें हैं और बढ़ती हैं और बढ़ती हैं, फिर back to back back to back लोग ऐसी वीडियोस को बनाते रहते हैं। इसीलिए आपने देखा होगा कि मैंने तो ऐसी कोई वीडियो बनाई ही नहीं और मैंने अवॉइड ही किया कि मेरे को ये सब चीज़ों में घुसना ही नहीं है। This is completely nonsense और स्टूडेंट्स का टाइम वेस्ट करने की चीज़ है और कुछ भी नहीं है इसके अंदर। अब हम थोड़ा सा इश्यूज़ की बात करते हैं। एज, एक तो एज रेकनिंग इशू का हो रखा है कि 1 अगस्त 2023 को <clears throat> जो है इसको रेफरेंस माना गया, बट बहुत सारे स्टूडेंट्स का कहना था कि 1 जनवरी होना चाहिए था। देखिए अब ये तो अगर जनवरी कर देंगे फिर भी एक ग्रुप ऑफ स्टूडेंट रहेगा जिसको समस्या रहेगी, जो पास नहीं हो रहे हैं। फिर अगस्त में तो लगभग सभी लोग पास हो ही जाते हैं तब तक तो, तो अगर अगस्त कर दिया तो अब भी किसी ना किसी को समस्या ही है। तो ये समस्या तो बार बार आती रहेगी, जाती रहेगी, तो ये प्रिवेलेंट रहेगी। इसलिए अब इसके बारे में मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत ज़्यादा कैंपेनिंग वगैरह भी हो पाएगी। पहला तो इशू ये रहा। दूसरा ओबीसी सर्टिफिकेट को लेके है और ईडब्ल्यूएस को। ईडब्ल्यूएस चलिए पहले ओबीसी का बता देता हूँ। ओबीसी, ओबीसी का जो होता है 3 साल तक वैलिड होता है यूजुअली, और इसमें क्या होता है कि लास्ट 3 इयर्स तक वैलिड है आप। और इसमें यूजुअली ये रहता है कि जो नोटिफिकेशन होता है ना उससे पहले आपका बना होना चाहिए या फिर नोटिफिकेशन के 180 दिन के अंदर अंदर बना होना चाहिए। बट दो तीन साल पहले सुप्रीम कोर्ट ने एक नोटिफिकेशन निकाला था जिसमें उन्होंने बोला था कि कोई भी SSC का अधिकारी ये नहीं बोल सकता कि ये इस डेट का क्यों है, जो भी बच्चा प्रोड्यूस करेगा आपको उसे मान्य करना ही पड़ेगा। तो इसीलिए अब डेट का वैसे तो इशू कोई है नहीं, और दूसरा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी डिपार्टमेंट ने करवानी है, तो ये कोई दिक्कत होनी ही नहीं चाहिए मुझे लगता है। बट स्टिल अगर आपने अभी तक नहीं बनवाया तो आप 180 डेज के यानी कि अगले तीन महीने छः महीने के अंदर अंदर इसको बनवा लीजिएगा, क्योंकि ये ओल्ड रूल है। बट मैंने बोला ना, बहुत पहले मैंने टेलीग्राम पे भी शेयर किया था सुप्रीम कोर्ट का वो नोटिस। अब इसके अलावा ईडब्ल्यूएस की बात करें तो फाइनेंशियल ईयर होता है, तो फाइनेंशियल ईयर जो है आप देखिए कि कैसे माना जाएगा, पिछले साल का फाइनेंशियल ईयर यानी कि 1 अप्रैल 2022 से लेके ये कब तक का हो जाएगा, 31 मार्च 2023 तक का एक तरह से। तो ये फाइनेंशियल ईयर को देख के माना जाता है कि इसमें पूरी की पूरी आपकी इनकम क्या थी उसके बेसिस पे। अब स्पेक्टेकल्स की बात करते हैं कि अगर आप फोटो डाल रहे हैं जब भी, तो फोटो के ऊपर भैया चश्मा नहीं लगा होना चाहिए, नहीं तो आप Reject हो सकते हैं। आपके दोनों कान जो है ना वो इजीली विजिबल होने चाहिए हैं, बैकग्राउंड हल्की होनी चाहिए है, जैसे वाइट रख लीजिए या हल्का कोई कलर रख लीजिएगा। और साथ में आपका देखिए सिग्नेचर और फोटो ब्लर नहीं होने चाहिए। बहुत सारे बच्चे इन्हीं दो तीन कारणों की वजह से Reject हो जाते हैं। और देखिए कि एक टाइम तो ऐसा भी था कि एक ने भैंस की फोटो लगा ली थी, भाई अपनी फोटो लगा लेना यार, इतना भी क्या जल्दबाजी है। और कैफे वाले के ऊपर डिपेंड मत रहा करो, अपना काम है खुद करना है, ना अपने दोस्त पे डिपेंड रहो ना कैफे वाले पे डिपेंड रहो। वो कोई नहीं होते कि आपका काम वो सही से करके देंगे, सिंपल सी बात ये है। इसके अलावा अपनी कैटेगरी को करेक्ट भरिएगा। कुछ लोग क्या होते हैं कि बहुत तेज बनते हैं, अपना लिंक चेंज करने में भी वो दो मिनट नहीं लगाते हैं कि लड़कियों के लिए ये को बहुत सारे Form होता है ना कि लड़कियों के लिए फ्री है या SC के लिए फ्री है, तो वो अपनी कैटेगरी को ही चेंज कर लेते हैं भाई, जेंडर को चेंज कर लेते हैं। ऐसे ऐसे भी लोग हैं भैया। तो भाई कितनी फीस है इसकी, सौ रुपये फीस है, और सौ रुपये मुझे नहीं लगता कि वो बहुत ज़्यादा फीस है। तो इसीलिए अपनी करेक्ट कैटेगरी भरिएगा, बाद में नहीं तो फिर आप Reject होते फिरेंगे, फिर समस्या आएगी आप ही को। और एक देखिए अब ऑप्शन आपके पास Form करेक्शन का भी आएगा, दो दिन की Form करेक्शन रहेगी। आपने अगर कुछ गलत भी भर दिया होगा तो वो विंडो खुलेगी दो दिन में एंड में जाके, तो वो दो दिन जो है आप ध्यान रखिएगा, आपको करेक्ट कर लेना है, बाई चांस आपसे कोई मिस्टेक हो गई है। इसके अलावा सेवंथ एक मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है कि कुछ बच्चे जो है वो पेमेंट कर रहे हैं और पेमेंट करने के बाद उनका जो पेमेंट का स्टेटस है ना वो पेड वाला नहीं आ रहा, यानी सक्सेसफुल वाला नहीं आ रहा है वहां पे। तो, तो ऐसा दिख रहा है शायद कि पेमेंट गेटवे में कहीं ना कहीं बीच में फंस रहा है या जो भी है दिक्कत आ रही है। तो आप एक काम कर सकते हैं, उसमें एक चालान का ऑप्शन होता है, चालान के ऑप्शन पे जाके उसको प्रिंट कर लेना और वो बैंक में जाके जमा करा देना और एक पर्ची अपने पास रख लेना उसकी। तो इससे क्या रहेगा, बैंक की स्टैंप रहेगी उसके ऊपर, आपके पास कल को प्रूफ रहेगा दिखाने को कि भैया हमने तो पेमेंट कर रखी है। पेमेंट गेटवे का कहाँ पे जाके आप देखोगे कि पेमेंट हुई है कि नहीं हुई है, अगर बीच में कहीं फंस गई है तो। इसीलिए ये चीज कर लेना। अगर आपको आपकी वो जो पेमेंट का स्टेटस है फेल्ड दिखा रहा है या फिर अनसक्सेसफुल दिखा रहा है तो ठीक है जी। ये तो कुछ कुछ हो गए Form के इशू जिनको आपको ध्यान रखना है। Form को भरने से पहले जल्दबाजी मत करना बस। इसके अलावा अगर आपने अभी टेक्स्ट बुक का पास नहीं ले रखा तो अभी बेस्ट ऑफर चल रहा है, 269 में आपको साल भर के लिए मिल रहा है। GV ten code use करते हैं तो टेन परसेंट एक्स्ट्रा आपको ऑफ मिल जाएगा। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और ये चार से सात अप्रैल तक ये पूरी की पूरी सेल चल रही है और यहाँ पे एक ही प्लेटफॉर्म पे आपको सभी के सभी मॉक टेस्ट मिल जाते हैं सभी एग्जाम्स के, तो आपके लिए बेनिफिशियल है। आप नीचे जाके डिस्क्रिप्शन में लिंक देख के चेक कर सकते हैं। और जो अब जो लोग सच में सीरियसली तैयारी कर रहे हैं, जिनको हमारी Pdfs चाहिए, उनके लिए देखिए कि हनुमान जयंती है, भगवान राम और हनुमान जी हमारे लिए बहुत पूज्य हैं, मैं बहुत मानता हूं। तो इसीलिए हमने क्या किया है, एक बार फिर से इसमें ऑफ किया है कॉम्बो के लिए फोर डबल नाइन रुपीज़ रखा हुआ है, हिंदी इंग्लिश दोनों के अंदर है। पहले कॉम्बो बहुत महंगा हुआ करता था, ट्रिपल नाइन का भी हम दिया करते थे, लेकिन अभी हमने बहुत कम रेट में four double nine rupees combo के कर दिए हैं। आपको कुछ नहीं करना है, देखिए साथ में एक तो अस्सी परसेंट ऑफ तो मिल ही रहा है, इंग्लिश का फ्री वीडियो कोर्स मिल रहा है, Extra Updation की VALIDITY मिल रही है जून तक की, और VALIDITY यानी कि ये Pdfs आपके पास हमेशा रहेंगी, और इंग्लिश का सिर्फ वीडियो कोर्स मिल रहा है साथ में, ठीक है भाई। और जो हिंदी वाले बच्चे हैं वो फोर नाइन्टी सेवन पे करेंगे हिंदी कॉम्बो के लिए, और अगर आपको जीएस लेनी है सिर्फ तो टू डबल नाइन। तो आप देखिए कि और जिसको इंग्लिश में जीएस और Computer लेना वो थ्री डबल नाइन पे करेगा। बट इन सब ऑफर से बेटर मैं आपको सीधा सीधा बता रहा हूँ कि ये फोर डबल नाइन वाला ऑफर है, इसमें सब कुछ आपको मिल जाएगा। और ये जो है ये अब सिर्फ अगले तीन दिन तक वैलिड है और उसके बाद कोई ऑफर आने भी नहीं वाला है आगे दूर दूर तक, तो मेरे को नहीं लग रहा है। अभी आप इसको लेना चाहे तो ले सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना, डायरेक्ट हमारे गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम नंबर है, ये रहे, और ये यहाँ भी देख सकते हैं आप, ये रहे, ठीक है, ये रहे। इन पे पेमेंट करने के बाद पेमेंट का स्क्रीनशॉट हमें इस ईमेल आईडी पे भेज देना बस, तो हम अगले बारह घंटे के अंदर अंदर आपको ऐड कर देंगे और आप अपनी पढ़ाई को चालू कर सकते हैं। चलिए ठीक है, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए। Bye bye, take care, see you, love you all.